Minta Rasoi में स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं केले की चिप्स। केले की चिप्स बनाने के लिए पहले आप एक दर्जन केले, कच्चे केले ले लें और उन्हें हम चाकू से पील करके मतलब उनको छील के उनका अंदर वाला जो पार्ट है उसको हम निकाल लेंगे। तो हम सारे केलों को इसी तरह से एक एक करके सबके जो छिलके हैं उनको हम इसी तरह से चाकू से छील के निकाल लेंगे। तो लीजिए हमारे जो केले हैं वो सारे के सारे हमने छील लिए हैं और उनके अंदर का पार्ट निकाल लिया है। अब हम कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और तेल को हम, हमने लिया है रिफाइंड का तेल। आप सरसों के तेल के अलावा कोई भी तेल रख, डाल सकते हैं। और हम केले को थोड़ा सा तेल में डालेंगे और फिर इसको चिप्स बनाने वाले उस तो हम इसको डायरेक्ट ही कढ़ाई में डालेंगे क्योंकि ये चिपचिपे होते हैं, कच्चे केले हैं, इसलिए ये चिपचिपे होते हैं। तो हम इसे डायरेक्ट ही कढ़ाई में डाल देंगे तो ये चिपकेंगे नहीं।
चिप्स वाली मशीन।
तो आप इन्हें एक दो मिनट के लिए फ्राई होने दें और फिर हम इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक हम इनको निकाल लेंगे। तो लीजिए हमारी जो चिप्स हैं वो अच्छे से तल गई हैं और अब हम इन्हें निकालेंगे। आप एक बार में दो या तीन केले उसमें एक साथ उनको, उनकी चिप्स को डाल सकते हैं। उससे ज़्यादा ये, उससे ज़्यादा अगर डालेंगे तो हो सकता है चिप्स जो है वो चिपक जाए। तो हम इसी तरह जो अपने सारे केले हैं उनको हम डायरेक्ट उसी में छील कर कर ग्रेट करके डाल देंगे।
हम चिप्स को मीडियम फ्लेम में ही तलेंगे, हाई फ्लेम में नहीं तलेंगे। हाई फ्लेम में तलने से हमारी जो चिप्स हैं वो जल सकती हैं, इसलिए हम इन्हें लो या फिर मीडियम मीडियम फ्लेम में ही तलेंगे। और हम पहले जैसे हमने बताया था कि हमें इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक ही तलना है तो हम अपनी सारी चिप्स को गोल्डन ब्राउन होने तक ही तलेंगे। तो लीजिए हमारी जो सारी की सारी हमारे जो केले और चिप्स हैं वो हमने तल लिए हैं। और अब हम इन्हें सर्व, सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे। वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।